हेलो फ्रेंड्स एंड वेल्कम बाक टो माई चानल फैशन फंड अविक पूजा आई होप आप सब रुप ठीक डाक होगी और बहुत कुशुनी तो आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ कि आप कैसे अपने किचिन में मौजूद इस एक मसाले से आप अपना पूरा स्किन केर कर सकते हैं और आपको बहुत अच्छी और ग्रोइंग स्किन मिलने वाली है तो यह होम रिवेडी आपके फेस से फाइलाइस टिंकल्स को हटाएगा आपके एचिंग को स्लो कर देगा और आपके फेस पिचिते भी दाम थबबे हैं पिग्मेंटेशन है उनको जादा ख़तम कर देगा यह तो बहुत अच्छी ओंड़ेडी है तो पहले क्या होता था नोग स्किन केर के लिए पालर जाकर वहाँ और वहाँ सारे पैसे खाज कर देते थे बट अबना लोग जादा हूंड रेवेडी ज पर ट्रस्ट करते है तो अगर बहुत अश्य बीड में हर किचिन में वो अवेलेबल होगा और बहुत जादा अच्छा वो होता है तो मैं बात कर रही हूँ सौफ तो उसे इंग्लिश में फैनल सीट्स भी कहते हैं तो यह आपके इस पर आपके लिए बहुत जादा माजिक कितरे काम करता है तो जो आज मैं हो में रिटाओंगी अगर आप इसको कर लेज़े तो आप यह मांकेट के सारे आपके फैशल महंगे बहंगे टीटान इन सब को फेल कर देगा और आपको बहुत अच्छी स्किन देना वाला है तो इससे आपके स्किन बहुत ज़दा ग्लोइंग हो जाएगी बहुत ज़दा सॉफ्ट हो जाएगी और आपको एक्टम क्लियर स्किन मिलेगी कोई दाग दब्बे पिग्मेंटेशन नहीं रहेंगे तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं बट उससे पहले अगर आपने आपने तक मीचान को सब्स्राइब नहीं किया तो जल्दी सी कर लीजिए और हां इस वीडियो को शेयर करना बिलकुल भी मिल भी मत बूलेगा तो जल्दी से वीडियो की तरफ पढ़ते हैं, और हमारा first step है, वे है कि आपको बनाना है face toner, तो फैनल सीड से हम face toner कैसे बनाएंगे ये जानते हैं, तो सिबसे पहले आपको लिएना है एक कैटोरे में पानी, जितना अजल में एक ग्लास पानी लेना है और आपको इसमें डालना है बड़ा तो उसको आपको अच्छे से बॉइल करना है लगभग पांच मिर तक बॉइल कर लीजिया उसको फिर उसके बाद उसे थोड़ा सा ठंडा करके आपको उसमें मिलाना है विटमिन E की कैपसूल आपको यह बहुत एजली किसी भी फार्मसी पे मिल जाएगी यह अपकी फेस को बहुत जादा ग्लोइंग मनाता है तो सौफ क्या करते हैं उसमें एंटी बैक्टेरियल प्रोपरटी होती ही जो आपके आक्नी को बिल्कुल खतम कर देता है आपके विकाउट्स हो हमारे फेस को अंदर से मोश्राइज करता है बहुत जादा अच्छे से मोश्राइज करता है बट आपको बिल्कुल भी स्टिकी फेलिंग नहीं होगी उसमें आपको विटमिंग ए की सबसे अची बात होती कि वह आपके कोई भी स्ट्रेच मांक से या फिर अपके फेस कोई म अच्छे उनको अटाता है और आपकी एजिंग को रह बिल्कुल स्लो कर देता तो विटमिंग ए ओयल की यह बहुत अच्छी खास बात है तो मैंने एक विटमिंग ए ओयल क्रीटमेंट कर वीडियो बनाए था अगर आपने अभी तक वह नहीं देखा है तो मैं आपको इसको है तो आपको यह ओनिंग और ईवरिंग दोन लगाना है तो यह आपके न डी आपके फेस को डीक ग्लेंज करता है यह बहुत अच्छा ग्लेंजर की तरह काम करेगा आपकी फेस को टोन करताया तो जो फैनल सीट्स की सबसे चिमाद एक और होती है कि वह आपके फेस पना जो cellulite होता है यानि extra fat होता है और muscles होती है उनको थोड़ासा टोन करता है जिसे आपका face थोड़ासा slim भी रिखता है तो यह बहुत अच्छा है आपके face को toning के लिए भी काम करेगा तो यह हो गया हमारा face cleanser तो अगर आप इसी morning to evening लगाते हैं तो trust में आपको कोई भी महेंगे टोनर लगानी की बिल्कुल भी ज़रत नहीं है आपके face को यह एक दम completely clean कर देगा और बहुत अच्छे से hydration देगा और आपको कोई भी चिफ चिफी sticky feeling नहीं हुई तो आपको इसे morning और evening दोनों लगाना है बिलकुल भी skip नहीं करना है अदरवाइस तो बात भी आप बोलोगे कि मेरी face पे तो इसलिए work ही नहीं कि आपको को कासिस्टेंसी दिखानी है तो यह थी फर्स्ट मेथड़ और हमारा जो सेकंड स्टेप है वह है कि आपको लगाना है अपनी face पे तो यह तब first step जो हमारा second step है उसमें हमें लेना है steam तो आपको क्या करे ना एक कटोरी में पानी करम करना है उसमें आपको के आपको सॉफ डालना है तो उसे अच्छा से अच्छे से अच्छे से बॉय करना है कम्पेटली जब वह ऑई हो जाय तो आपको स्टीम लेना तो आपको पांच मिनट तक लेना है यानि आप इसको दस मेर्ट तक बॉय करेंगी उसके बाद थोड़ दो तीन मिन पे-बाद तो गंदगी जमा हो गई थी, वो भी अच्छे से निकल जाएगी, तो अगर स्टीम आप लेंगे, तो आपके फोर्स खुल जाते हैं, जिनमें अगर बहुत से टाइम से डर्ट है, या फिर आपको से क्लीन नहीं करते हैं, अच्छे से आप रात में ऐसे या ओफस से आते हैं, तो अगर फेस पर अभी तक कलेक्ट है, तो यह स्टीम लेने से आपके फेस से वो सारी डर्ट निकल जाएगी, तो आपको फेस ना बहुत अंदर से क्लीन हो जाएगा, और आपके फेस पर कोई भी डाग थबी तो यह कंप्रीट निकाल देगा, सबसे अच्छी बाते हैं, आपके पोसंदर से क्लीन हो जाएगी, तो आपके अफिन ब्रिक आउट से होगे, वो बिल्कुल खतम हो जाएगी, तो अगर पिंपल्स बहुत होते हैं फेस पर तो इस मतलब होम रेमेडी के बाद आपके फेस पर बिल्कुल भी नहीं आएगा, एकदम क्लियर हो जाएगी, इस में ऐंटि Bacteria properties होती है, जो आपके पिंपल्स को आने से भी रोगता है, तो यह स्टीम अगर आप लेते ही तो आपके फेस पर बहुत अच्छा ग्लो आने वाला है, तो बहुत अच्छा ग्लो देता है आपके फेस पर और आपके डप्वाटस को भी घंदम कर देगा, त no worries, तो यह थी मेरी second step, तो जो मेरी third step है वो है कि आपको लगाना है face pack, तो face pack बनाने के लिए आपको लेना है 2 चमच oatmeal powder, 1 चमच soft powder, अगर आपके पास powder नहीं है तो आप इन दोरो चीजों को ले सकते, उसके बाद आपको उसको ग्राइंड कर लेना है, तो यह fine paste में convert हो तो आपको oatmeal क्या करता है न, आपके oatmeal को बहुत अच्छा, वो scrubber भी बोलते है, यान exfoliator, तो क्या करता है है, हमारी skin से सबसे परले dead cells को निकाल देता है completely, और आपके moisture को लोग करता है, यह आपके face से excess oil को भी control करता है, अब्सॉब कर लेता है, जिसे आपके face को अगर बहुत अच्छे से एक barrier effect create करता है, जिसे आने वाली further damages होते है, उनसे भी protect करता है, और oatmeal क्या करता है हमारे face, अगर छोटी-छोटी से जो textured skin होती आपकी, बहुत साले लोगों के face, आपको forehead और जो है, चीक्स पे, छोटी-छोटी से जाने type के निकलाते है, यानि आपकी textured skin है, उसको पेसे कमप्रीटी एक्टम अच्छा कर रेता है, तो उतमी बहुत सारे फाइदे हैं आपको एक्षाणी से बचाता है, आपके deep clean, आपके face को deep clean करता है, और अपके face से सारे dead cells को हुटा देता है, तो बहुत सारे इसके 파इदे हैं, और soft की पाइदे तो मैं आपको पहने ही ब जाए और अपके फेस पर अच्छे जिल लग जाए तो आपको इस फेस पाक को अपनी फेस पर लगाना है लग फंदा मेर तक उसके बाद आपको हलकी गुन-गुने फानिंग से इसको वश करें तो आप जैसे भी बॉश करेंगे अपनी फेस पर एक अलग साही ग्लो और आपके फेस पर जो छोटे-चोटे दाने अब देखेंगे भी एक-दो दिन में वो गायब होने लगे हैं आपके फेस से जो पिग्मेंटेशन है डाक स्पोर्ट से वो भी कम्प्रीटली गायब हो जाएंगे तो आपको इस रेमेडी को इन तीरों मेथट को आपको जो है कर लिया उसके बार सोचे कर नेक्स्ट हपते हमें ना करें और हमें रिजल्ट बिल जाएं तो कोई भी चीज ओवरनाइट वर्क नहीं करती आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा उसके लिए तो यह बहुत अच्छा मैथेड़ है और होंग रेविडी यह पुछ ज़द अगर आप इसको करते ही तो मैं आप गारंटी देती हूं कि आपको पालर जा के टी टान फेस फेशल नहीं कराना पड़ेगा यह किसी भी फेशल और किसी भी नी टान को पूरी तरसे रिप्लेस कर देगा यानि उनको फेल कर देगा तो इस रेमेंडी को ज़रू ट्राइकर और इस वीडियो को पूरा देखने के बाल आपको इसे शेयर भी करना है तो लोगों को शेयर करिये ताकि उनकी स्किन भी अच्छी हो यानि अपके फामिली और फ्रेंड्स तो थाइंक्यू सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो और अभी तक अगर अपनी चानल को सुब्सक टेक केर